रियल फ्लेवर न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ दुर्गेश गाजरी भारत के पडोसी देशों में चीन का दबदबा बढ़ता जा रहा है मौल दीप में सेन्या सरकार आने के बाद भारत की मजूद्गी लगातार कम होती जा रही है मौल दीप के राश्टरपती अब्दुल्ला यामिन को चीन का समर्थन हासिल है यामिन सरकार ने कहा कि भारत उनके देश से सेन्या हेलीकॉप्टर और अपने कर्मियों को जल्द बापस बुला ले जून में भारत के साथ करार खत्म हो गया है और मौल दीप इसका नवीनी करन करना नहीं चाहता भारत भले ही विशवभर में अपनी पकड मजबूत करने में जुटा है मगर पडोस में भारत की दावेदारी और नेतरतव कमजोर होता जा रहा है पडोस में अगवाही की भूमी का अब चीन निभाने लगा है भारत के सबसे करीब और पुराने मित्र मालदीब में भी चीन बाजी मार चुका है और अब मालदीब में भारतिय कर्मी और सैन्य हेलिकॉप्टर चलते हुए नजर नहीं आएंगे यहां अब भारत की बजाए चीन की सैनाय पेट्रोलिंग करती हुई नजर आएंगी बता दे की हिंद महासागर की देशों में भारत दशकों से सैन्य और नागरिक सुधाएं प्रदान करता रहा है अब वो काम चीन ज़्यादा आकरमक तरीके से कर रहा है और भारत को उन देशों से अपने पैर पीछे खीचने पड़े हैं इस साग आस्टरपती यामीन ने मालदीब में जब अपातकाल लगाया था तो भारत में इसका विरोध किया था यामीन ने इसे मालदीब के अंतरिक मामलों में हस्तक शेप करार दिया था तब से ही यामीन सरकार अपने मुल्क से भारत का पत्ता साफ करने में जुटी हुई है अमेरिका और तुर्की में तनाब भढ़ता जा रहा है अमेरिका के प्रतिबंदों के बाद तुर्की की मुद्रा लीरा में इतिहासिक गरावट दर्ज की गई कुल मिलाकर एक हफ़ते में तुर्की की मुद्रा सूला प्रतिशत लुडग गई अमेरिकी राश्टरपती डॉनल्ड ट्रंप ने तुर्की के स्टील और अलमीनियूम पर अयाज शुलक बढ़ा कर दुगना कर दिया तुर्की के इस फैसले से तुर्की की मुद्रा को बढ़ा धक्का लगेगा तुर्की के राश्ट्रपरती उर्दगान ने अमेरिका को चिताबनी देते हुए कहा कि अगर अमेरिका के पास डॉलर है तो हमारे पास अल्ला है हम किसी के आगे नहीं जुगेंगे एक-एकर अमेरिका उन सभी मुस्लिम देशों को कमजोर करता आ रहा है जिन्होंने विशव स्तर पर विशेश भूमिका निभाने की कोशिश की है पहले इराक, अफगानिस्तान और इरान जैसे तेल जैसे खुद्रती सरोत से भरपूर देशों को बराबर किया और अब तुर्की के पीछे लगा है अमेरिका ने तुर्की पर कई किसम के प्रतिबंद लगा दिये हैं जिससे तुर्की की मुद्रा में भारी गिरावट आई है प्रंप ने अपने ट्विट में कहा कि हमारे मजबूर डॉलर की तुलना में उनकी मुद्रा कमजोर है अमेरिका और तुर्की के संबंध अभी ठीक नहीं है तुर्की राष्टपती देचप तैयप ने कहा कि विदेशी तागतों के कारव उनकी मुद्रा में गिरावट आई है तुर्की ने अमेरिका पर पलटवार की चिताबनी बिधी अंद्रवान ने कहा कि अगर उनके पास डालर है तो हमारे पास लोग है हमारे पास अपने अधिकार है और हमारे पास अल्ला है विशलेशकों का मानना है कि अंद्रवान ने ऐसे ब्यान से लीरा में सुधार नहीं होगा बलके हालात और खराब होंगे ट्रम्प के ट्वीट के बाद अंद्रवान ने रूस के राष्टपती पूटिन को फोन मिलाया और बात की रूस की तरफ से ब्यान आया है कि दोनों नेताओं ने अर्थ विवस्ता से जुड़े मुद्दों पर बात की है बरेली से करीब 30 किलोमेटर दूर आवला कस्वे के पास खोलम गाम के ज्यादातर मुस्लिम परिवार दो हफते से अजीब सी दहशत में है और यहां से प्लाइन कर रहे हैं इनके गाम से निकलने वाली कावड यात्रा के दोरान किसी तरह का विवाद ना हो इसलिए पुलिस ने इन्हें चेताबनी दे रखी थी और सैंकडे लोगों को रेड काड जारी किया गया था हलाकि ये रेड काड ऐसे सभी संदिक्दों को जारी किये गए थे जिन से पुलिस और परशाशन को महौल बिगडने की अशंका थी लेकिन इसके डर से प्लाइन करने वले परिवारों में मुस्लिम ज्यादा है ब्रेली के आमला कस्बे के पास खोलम गाउं अब खाली होने को आया है गाउं के ज्यादा तर मुस्लिम परिवारों के घरों पर पिछले कई दिनों से ताले लड़क रहे हैं जिनके घरों पर ताले नहीं हैं वहां कुछ एक महलाएं ही हैं बाकी लोग कहीं दूर अपने रिष्टेदारों के घर जा चुके हैं दरसल पिछले साल कावर यात्रा के दोरान शिवरात्री के दिन इस गाउं के दोनों समुदाओं के बिच हिंसक जड़प हो गई थी उसी को समुदाओं के लोगों के खिलाफ FIR दर्ज कराई गई थी इस बार भी वैसी कोई घटना ना घट पाए इसलिए लोगों को रेड कार जारी किये गए हैं हलांकि हमारे संग्यान में ये बात नहीं आई है कि लोग इस वजह से घर चोड़ कर गए हैं गाउंवालों का कहना है कि लोगों का डर था कि कहीं कोई विवाद होने पर उनका नाम ना आ जाए इसलिए वो खुद ही चले गए हैं तरहिंद के महला दलीची में हर साल की तरह इस साल भी तीज का त्योहार बड़े हर्शों उलाद से मनाया गया इस अफसर पर छोटे छोटे बच्चों के द्वारा रंगा-रंग कारेक्रम पेश किया गया एंजल वर्ट सरहिंद के सहीयोग से ये आयोजीत इसकारीकरम में समाज से भी शुश्मा गाजरी मुख्याती थी के तौर पर पहुँचे शुश्मा गाजरी ने बच्चों को इस त्योहार की बदाई दी और उनके साथ मिलकर इसकारेकरम को प्रभापशाली बनाया हर्चो लाज से जूम रहे ये बच्चे सरहंद में तीज का त्योहार मना रहे हैं नन्ने मुने बच्चों को ये खुशी देने में एंजल वर्ट सरहंद का काफी योगदन रहा महला दलीची में मनाएगे तीज के त्योहार में समास से भी शिरिमती सुश्मा गाजरी मुख्या तीथी के तौर पर पहुंचे और उन्होंने बच्चों की होंसला अफजाई करते हुए त्योहार की खुशी को दोगना कर दिया कई घंटों तक चले इस कारिकरम में आसपास के बच्चों ने बहुत जियादा दिल्चस्पी दिखाई अच्छी प्रतिवा दिखाने वाले बच्चों को एंजल वर्ड की और से इनाम भी दिये गए इस अफसर पर शुश्मा गाजरी ने बच्चों से बाच्चित करते हुए उन्हें नैतिक मुल्यों को ग्रहन करने के नसीहत दी और कहा कि माता पिता और बड़ों का सम्मान और उनके अशिर्वा लेकर ही बच्चे जिन्दगी में आगे बढ़ सकते हैं फतेगर साब से दीपक सूद की रिपोर्ट फिलहाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें रियल फ्लेवर न्यूज फिल्दी की बड़ता रहें बड़ बड़काते जिन्दगी में आगे में वे इतना ही जच्चे घक बड़ने ही देखते हैं